दोस्तों अगर आप भी एक स्टूडेंट है और आपका भी जो स्कूल है वो रीस्टार्ट होने जा रहा है, रीओपन होने जा रहा है और आप लोग ये सोच रहे हो कि अब तो भैया हमारा पूरा का पूरा जो टाइमिंग्स है वो बदलने वाले हैं और हमें ऐसे स्ट्रैटेजी की जरूरत है कि हम हमारे टाइम को वापस से रीशेड्यूल कर सके और अकॉर्डिंग टू द स्कूल हम फिर से टाइम को मैनेज कर सके। तो अगर यही सब चीज आपके मन में भी चल रहा है तो ये वीडियो आप लोग के लिए देखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो यहां पे सबसे पहले बात अगर मैं करें, इस वीडियो का श्योरली एक ही मकसद है कि आप लोग का जो टाइम बदलने वाला है अभी, यानी इन टर्म्स ऑफ स्कूल्स, जब आपके स्कूल स्टार्ट हो जाते हैं, जो भी आपके सुबह उठने का टाइम होता है, स्कूल जाने का टाइम होता है, ट्यूशंस जाने का टाइम होता है, वीडियोस देखने का टाइम है, पढ़ाई करने का टाइम, होमवर्क करने का time, each and everything is going to change and आपको उसके हिसाब से अपने टाइमिंग्स को रीशेड्यूल करना पड़ेगा। हाल ही में कई सारे बच्चे ने मुझे मैसेज किया था इंस्टाग्राम के ऊपर और कमेंट सेक्शन यूट्यूब के अंदर किया था। तो ऑलरेडी मैंने आपसे एक प्रॉमिस किया हुआ है और प्रॉमिस मैं निभाता हूं, जैसा कि आपको पता ही है। तो प्रॉमिस ये था कि मैं आपके लिए एक प्रॉपर TIME MANAGEMENT वीडियो लेकर आऊंगा और टाइम टेबल बनाऊंगा। लेकिन ये जो वीडियो है ये एक टाइम टेबल वीडियो नहीं है, ये एक TIME MANAGEMENT वीडियो है। और TIME MANAGEMENT वीडियो मतलब ये वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि आप अपने टाइमिंग्स को किस हिसाब से मैनेज कर सकते हो, कितना स्टडी पे फोकस करना चाहिए, कितना घंटा देना चाहिए और कौन से टाइम पे कौन से सब्जेक्ट्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए। तो ये वीडियो उस बारे में होने वाला है और अगर आप ये वीडियो पूरा एंड तक देखोगे तो आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। और लगभग ये वीडियो जाने के कुछ ही दिनों के अंदर जब स्कूल फुल फ्लेज तरीके से रीओपन हो जाएंगे सभी के, तो मैं टाइम टेबल वीडियो बनाऊंगा स्टैंडर्ड वाइज। और उस टाइम टेबल वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको सुबह कितने बजे उठना है, ठीक है, अ, अगर आप कोई भी काम करने जाते हो, मान लो आप स्कूल जा रहे हो, ट्यूशन जा रहे हो, तो कितने कितने आपके स्कूल में टाइमिंग्स जाएंगे, कितना जाएंगे, तो वो हर एक शेड्यूल के मद्देनजर न-, रखते हुए मैं ये वीडियोस बनाने वाला हूं। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। लेकिन ये जो TIME MANAGEMENT वीडियो है ये भी इक्वली उतना ही इंपॉर्टेंट है आपको देखने के लिए। तो ये वीडियो आप एंड तक देखना, पूरा देखना चाहते हो, टाइम की कमी है तो आप इस वीडियो की स्पीड को बढ़ा सकते हो, 1.25 या फिर 1.5 की स्पीड पे सेट कर सकते हो और फटाफट से ये वीडियो देख के खत्म कर सकते हो और अपना अच्छा अच्छा फीडबैक कॉमेंट के माध्यम से जरूर से हमें देना। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारा जो स्कूल्स है वो रीओपन होने जा रहे हैं और आज जो तारीख है वो लगभग सेवनटीन्थ ऑफ जून है, ठीक है। अगर आज देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके स्कूल्स रीओपन हो चुके हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके एक हफ्ते के अंदर स्कूल्स रिस्टार्ट होने जा रहे होंगे। तो जो भी है आप लोग अपना कमेंट करके बता सकते हो कि रिस्टार्ट हो गए हैं या फिर होने वाले हैं, क्या है वो सब मुझे कमेंट में कर देना। लेकिन मान लो कि एक हफ्ते के अंदर तो आपका वैसे भी सभी बच्चों के स्कूल्स रीओपन हो जाएंगे। अब स्कूल्स रीओपन हो गया ना, मतलब कहीं ना कहीं जो आपका शेड्यूलिंग चलता आ रहा है कि कभी भी उठ रहे हो, कभी भी सो रहे हो, कभी भी खा रहे हो, कभी भी पढ़ रहे हो, कभी भी ट्यूशन जा रहे हो, जो भी आपका शेड्यूलिंग है वो अब पहले जैसा नहीं रहेगा। दो महीना आपने बहुत रिलैक्स कर लिया, अब आपको वापस से बैक टू द ट्रैक, यानी कि आपका जो पर्टिकुलर लाइफ चलते आ रहा था जब आप स्कूल्स में जा रहे होते थे दो महीने पहले, तो उसी प्रकार से वापस से वो दिन लौट के आ रहा है कि आपको आप सुबह उठने की हैबिट डालनी पड़ेगी अगर आपके सुबह का स्कूल होता है तो। सुबह का नहीं होता है, दोपहर का होता है तो एंजॉय करो, अभी भी आप लेट उठ सकते हो, लेकिन बहुत सारी चीजें होती है। तो जैसे मैंने बोला vacation is going to end, ठीक है, एंड अब आपको रीशेड्यूल करने का वक्त आ चुका है, समय आ चुका है, बदलाव का समय आ चुका है रीशेड्यूल करने का। अब समय आ गया है अंडरग्राउंड होने का, हमारा फेवरेट डायलॉग जो कि हम हमेशा बोलते हैं। अब अंडरग्राउंड यानी कि कहीं ना कहीं हमें इसके हिसाब से ये करना पड़ेगा कि हमें थोड़ा स्टडी पे फोकस करना पड़ेगा। बच्चा अब जितने भी मजे मार रहे थे, मस्ती करना था, ये दो महीने में खूब मजे किए, खूब घूमा, खूब खाया पिया, लेकिन अब जो समय है वो हमें अलाउ नहीं करेगा कि हम बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट करें, क्योंकि जो टाइम है वो अब क्रूशियल हो गया, खासकर उन बच्चों के लिए जो इस साल बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, तो उसको बहुत ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। तो जो टाइम शेड्यूल मैं आपको जो देने वाला हूँ, जो TIME MANAGEMENT जो टिप्स मैं आपको देने वाला हूँ, सभी बच्चों के लिए कॉमन होने वाला है। अगर हमारे चैनल पे जो भी बच्चे हैं सिक्स स्टैंडर्ड से लेकर बारहवीं तक वैसे हम कवर करते हैं, तो हर एक बच्चा इस TIME MANAGEMENT को फॉलो कर सकता है। क्या है वो TIME MANAGEMENT जरूर से बताऊंगा, लेकिन इसके पहले अगर आप हम इंस्टाग्राम पे नहीं जुड़े हो तो प्लीज मुझे फॉलो कर लेना। ये मेरा पर्सनल आइडिया है, वैसे पर्सनली जुड़ना चाहते हो कि मैं क्या करता हूँ क्या नहीं करता हूँ। उसके अलावा हमारा ऑफिशियल पेज है JR Tutorials के नाम से इंस्टाग्राम पे, उसको भी फॉलो कर सकते हैं। और हमारा एक ऐप है JR Tutorial का, ठीक है, उसको भी जाके देख लेना, उस पर कोर्सेज चल रहे हैं खासकर दसवीं के लिए, और बाकी एक हिंदी का क्रैश कोर्स है, और टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन हो जाना। और ये सभी चीजों के जो लिंक है वो DESCRIPTION में दिए हुए हैं, तो जाके ज्वाइन हो जाओ फटाफट से। अब आ जाते हैं मुद्दे पे। तो मुद्दा ये है, ये हमने एक तीन सेशन बनाया हुआ है, that is morning session, afternoon session and night session. अब जब टाइम टेबल का वीडियो जब लाऊंगा उसमें पूरा टाइमिंग के हिसाब से समझाऊंगा। अभी मैं सिर्फ एक ओवरव्यू लेकर आया हूं जिसमें आपको चीजें क्या समझा रहा हूं ध्यान से सुनना, क्या है वो चीज। अब यहां पे अगर आप फोकस करोगे तो मॉर्निंग तीन कैटेगरी में मैंने डिवाइड किया, मॉर्निंग, आफ्टरनून एंड नाइट। और मॉर्निंग में आप देखोगे तो मैंने टाइमिंग लिया है सुबह पांच बजे से लेके ग्यारह बजे तक, पांच से ग्यारह मतलब मॉर्निंग के ग्यारह की बात कर रहा हूं, तो सुबह पांच से ग्यारह एएम, यहां पे मैं लिख सकता हूं एएम, एएम की बात हो रही है। ग्यारह से पांच ये पीएम की बात हो रही है, मतलब ग्यारह जो एएम हो रहा है सुबह का ग्यारह बज रहा है और तभी से लेके शाम के पांच बजे तक। और जो नाइट का टाइम है पांच से ग्यारह, ये पीएम ही अगेन, ठीक है। तो समझ लो कि आपका जब स्कूल स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, तो जब स्कूल स्टार्ट हो जाएगा तो डिपेंड करता है कि आप कौन से कैटेगरी में आते हो। पहली बात तो ये तीनों में से हो सकता है कोई दो कैटेगरी आपका हो, ठीक है, तो उन दो कैटेगरीज में आपको पढ़ाई करना है। मैं अगेन बोलना चाहूंगा बच्चे, हर एक बच्चों का अलग होगा। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो सुबह सुबह स्कूल जाते होंगे, उनका स्कूल का टाइमिंग सुबह सात बजे से होगा, आठ बजे से होगा या फिर नौ बजे से होगा, ऐसे बच्चे होंगे। और कुछ ऐसे बच्चे होंगे आप में से, मुझे जरूर से बता देना वैसे कमेंट करके कि आपका कैटेगरी कौन सा है। और कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनके स्कूल जो होते हैं वो ग्यारह बजे, बारह बजे, एक बजे के दौरान होते हैं। तो आप लोग जरूर से बताना कि आप कौन से कैटेगरी में आते हो, सुबह सात, आठ, नौ वाले कैटेगरी की दोपहर के ग्यारह, बारह, एक वाले कैटेगरी में हो, वो जरूर से बताना। अब उसके हिसाब से आप खुद एनालाइज करो कि आप कौन से कैटेगरी में फिट होगे। जैसे मान लो कि अगर आपका स्कूल सुबह का है तो सुबह का स्कूल है, सात बजे जाना होता है। जैसे मैं भी जब स्कूल जाता था दसवीं तक तो मैं सुबह सात बजे मेरा स्कूल में पहुंचना होता था। सात बजे was the reporting time, seven बज के फाइव मिनट, सेवन टेन, ठीक है ना, सात बज के।
दस मिनट, सात बज के दस मिनट पे मैं आ, मतलब सात बजे पहुंचता था, सात बज के दस मिनट पे लेक्चर्स चालू हो जाते थे। तो मैं घर से निकलता था साढ़े छह बजे, और घर से साढ़े छह बजे निकलना है, मुझे रेडी भी होना है, तो मतलब मैं छह बजे उठूंगा, तैयार होऊंगा, फ्रेश होऊंगा, बाकी चीज करूंगा, कपड़े वगैरह पहनूंगा, तब जाके साढ़े छह बजे निकलूंगा। तो मतलब आपको भी लगभग सात बजे पहुंचना है स्कूल में, तो छह बजे आप उठते होंगे, तो छह बजे उठ रहे हो तो मतलब ये जो हमारा पहला रूटीन जो हमने बनाया, तीन रूटीन है ना, मॉर्निंग, आफ्टरनून, नाइट, तो पहला जो रूटीन है वो आप चाह के भी फॉलो नहीं कर पाओगे, क्योंकि यही रूटीन में मेरा क्या था, study number one, study number one, ये है हमारा स्टडी नंबर वन। क्या था कि अगर आपका स्कूल दोपहर का है, आप मॉर्निंग में आप फ्री हो, अगर आप मॉर्निंग में फ्री हो तो आप ये पैटर्न फॉलो कर सकते हो। क्या फॉलो करना है कि आप सुबह जो भी टाइम पे उठ रहे हो, वो मैं टाइम टेबल के वीडियो में बताऊंगा, ये टाइम टेबल वीडियो नहीं है, ये TIME MANAGEMENT वीडियो है कि कैसे मैनेज करना है। तो अगर आपका स्कूल दोपहर में है तो ये पांच से ग्यारह का जो टाइम है, सुबह वाला जो बच्चे हैं, सुबह वाले जो बच्चे हैं, उसमें आपको डेली दो घंटा देना है सुबह का, सुबह का दो घंटा देना है आपको स्टडी में। अब वो स्टडी क्या करना है मैं अगेन बताना चाहूंगा, ये मेरा ओपिनियन है, आप लोग चेंज कर सकते हो सब्जेक्ट। मेरा ओपिनियन ये है कि सुबह के टाइम दिमाग हमेशा फ्रेश होता है। हम मॉर्निंग में जब उठते हैं तो हम पूरी मतलब बोलते हैं ना चिंता मुक्त होकर उठते हैं, हमारे दिमाग में कोई स्ट्रेस नहीं होता, हमारे दिमाग में कोई ओवर थिंकिंग नहीं होता। हम मॉर्निंग में उठते हैं तो फ्रेश होता है, तो हमारा दिमाग ज्यादा खुला हुआ होता है। तो इसमें आप ऐसे सब्जेक्ट्स को डालो, ऐसे सब्जेक्ट्स की पढ़ाई करो जो आपको यूजुअल तौर पे याद करने में नींद आती हो, यूजुअल तौर पे याद करने में बोरिंग लगता हो, ऐसे सब्जेक्ट्स को याद कर सकते हो। तो मेरा हमेशा से रिकमेंडेशन रहा है कि मॉर्निंग मॉर्निंग उठ के ना एसएसटी पढ़ो, social study, history, geography, political science, मारो रट्टा। अब बिना देखे रट्टा नहीं मारना, मतलब ऐसा ब्लाइंडली रट्टा बोलते हैं, समझो पहले, समझने के लिए कंसेप्ट क्लियर करना पड़ेगा। कंसेप्ट के लिए आप हमारे वीडियोस देख सकते हो, हमारे इस चैनल JR Tutorials पे हमने सारे वीडियोस डाल रखे हैं। तो आपको क्या करना है, जैसे मैंने बोला दो घंटा स्टडी करना है, तो दो घंटे में आप एक घंटा वीडियोस देख सकते हो, जिसको एक चैप्टर आपको पढ़ना है। मान लो पहला चैप्टर आपको हिस्ट्री का पढ़ना है, हिस्टोरियोग्राफी, दसवीं की बात कर रहा हूं फॉर एग्जांपल, नौवीं आठवीं सबके लिए सेम पैटर्न। तो आपका जो भी चैप्टर है, मान लो पहला चैप्टर है चैप्टर नंबर वन, अब चैप्टर नंबर वन आपको पढ़ना है तो उसके लेक्चर्स होंगे, तो मान लो पांच लेक्चर बने, तो एक घंटे में आप कोशिश करो कि जितना लेक्चर्स हो पाए, जैसे मान लो एक घंटे में आपने थोड़ा भगा भगा के देखा, वन पॉइंट फाइव की स्पीड से देख लिया, तो आपने दो लेक्चर देख लिए, एक घंटे में दो लेक्चर देख लिया, मतलब आधा चैप्टर समझ के हो गया कि राहुल सर ने समझा दिया, अच्छा आधा चैप्टर का मीनिंग मेरे को समझ में आ गया, कंसेप्ट समझ में आ गया। अब वो आधे चैप्टर्स में उसके बेस पे, उन टॉपिक्स के बेस पे जो भी क्वेश्चंस आपके एक्सरसाइज में होंगे उसके सॉल्यूशंस देखो, आपके पास नोट्स होगा, डाइजेस्ट होगा, खरीद लो, नहीं होगा तो, और उसमें से उसके क्वेश्चंस के आंसर्स को याद करना शुरू करो। मतलब पहला एक घंटा आपको वीडियोस देखना है जिससे आपको कंसेप्ट समझ में आ जाएगा, उस चैप्टर के बारे में समझ में आ जाएगा, एक्सप्लेनेशन समझ में आ जाएगा। और अगले एक घंटे में आपको क्या करना है, जो टॉपिक पढ़ा गया आपने, जो जिसका कंसेप्ट सीखा, उसके क्वेश्चन आंसर्स को याद कर लेना है। इससे क्या होगा कि दो घंटे में लगभग आपका आधा चैप्टर हो जाएगा। तो मॉर्निंग वाले बच्चे ये कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लो आपका दोपहर में स्कूल था तो आप दोपहर में स्कूल चले गए, फिर रात में वापस फ्री हो जा रहे हो आप लोग। जो बच्चे कहां जा रहे थे, दोपहर में स्कूल जा रहे थे, उसकी बात कर रहा हूं मैं, तो वापस से नाइट में फ्री हो गए, तो नाइट में जो पांच से ग्यारह का जो टाइम है, इसके बीच में कभी भी दो घंटा आप स्टडी कर सकते हो। और उन दो घंटे में आप क्या कर सकते हो, मैथ्स जैसे सब्जेक्ट को पढ़ सकते हो। मैथ्स क्यों बोल रहा हूं, रात का समय नींद आएगा ऑब्वियसली, तो हमारा दिमाग चलना चाहिए, और सबसे ज्यादा दिमाग चलता है सॉल्व करने वाले सब्जेक्ट में, जैसे कि मैथ्स।
तो मैथ्स सॉल्व करो। अब सॉल्व करने के पहले समझ में भी तो आना चाहिए ना कि कैसे करना है, तो उसके लिए अगेन क्या कर सकते हो, एक घंटा वीडियोस देखो। सबसे पहले एक घंटा वीडियोस देखो, कोई भी एक चैप्टर का वीडियो उठाओ, दो तीन वीडियो देख लिया, समझ में आ गया। अब उन्हीं वीडियोस में जो कराए गए क्वेश्चन है उसको एक पेज पे लिखो क्वेश्चंस को और उसका सॉल्यूशन खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो। तो एक घंटा वीडियो देखा और एक घंटा आपने क्या किया, प्रैक्टिस किया, एक घंटा सॉल्व किया, जितना हो सके प्रैक्टिस किया, ठीक है। या तो अगर लोड ज्यादा है, होमवर्क वगैरह ज्यादा मिले तो आप एक घंटा होमवर्क कर सकते हो। तो एक घंटा आपने वीडियोस देखे, कंसेप्ट समझ लिया, एक दो एग्जांपल्स आपने सॉल्व कर लिया, फिर साथ में एक घंटा होमवर्क कर सकते हो। तो ये नाइट में फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई बच्चे ऐसे हैं जिनका मॉर्निंग मॉर्निंग में ही स्कूल है, तो जिनका मॉर्निंग मॉर्निंग में स्कूल है, ये, ये वाला तो फॉलो नहीं कर पाएंगे बच्चे। जिनका मॉर्निंग में स्कूल है वो तो सुबह सात बजे स्कूल चले जाएंगे, आएंगे बेचारे बारह एक बजे, तो ये तो फॉलो नहीं कर पाएंगे, मतलब सुबह का स्टडी नहीं हो पाएगा। लेकिन दोपहर का और शाम का तो स्टडी हो पाएगा ना। तो दोपहर के स्टडी में आपको क्या करना है, ग्यारह से लेकर पांच का जो टाइमिंग है, इनके बीच में कभी भी आपको दो घंटा अगर मिल रहा है आपको, तो वो डेली दो घंटा आपको स्टडी करना है, जिसमें आप मैथ्स और साइंस जैसे सब्जेक्ट ले सकते हो, खासकर साइंस। साइंस अच्छा होगा, जैसे आप फ्रेश आ रहे हो, स्कूल से पढ़ के आ रहे हो, मान लो फ्रेश हो, चलो भाई साइंस निकाला, पढ़ना शुरू किया। अब पढ़ोगे कैसे, कंसेप्ट चाहिए तो कंसेप्ट के लिए आप अगेन हमारे वीडियोस देख सकते हो जो कि हमने बना रखे हैं आपके सभी चैप्टर्स के। वीडियोस देखा, कंसेप्ट क्लियर हुआ, तुरंत उसको याद करने बैठ जाओ। जैसे ही हो जाएगा, मान लो एक घंटा याद किया, एक घंटा वीडियो देखा, दो घंटे के अंदर आपका आधा चैप्टर खत्म, तो ये कर सकते हो। और बाई चांस अगर मैथ्स कर रहे हो तो मैथ्स का सेम पैटर्न, पहले वीडियोस देखो, कंसेप्ट क्लियर करो, फिर एक घंटा प्रैक्टिस कर लेना। तो इस प्रकार से आप दोपहर में कर सकते हो और रात में तो जो मैंने बताया आप वो कर सकते हो। तो इस प्रकार से अगर सब चीज करते हो, दो दो घंटा, दो दो घंटा चार घंटा होता है, लेकिन मैं अगेन बोलना चाहूंगा it is up to you. जो दसवीं वाले बच्चे हैं तो ये चार घंटा यूटिलाइज कर सकते हैं, लेकिन जो आठवीं में है, सातवीं में है, उनको चार घंटा पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप दो घंटा जहां जहां लिखा है वहां एक घंटा लगा दो, ठीक है, लेकिन उतना तो करो, उतना करोगे तभी तो यार बेटर होगा ना यार, नहीं तो इतने में से तो कुछ होने नहीं वाला। तो ये चीज जरूर से ट्राई करना अपने एंड से। बस यही था एक TIME MANAGEMENT वीडियो जो मैंने अपने एंड से बनाने की कोशिश की। लेकिन जैसे मैंने बोला है आपको कि आप सभी के लिए स्टैंडर्ड वाइज स्ट्रैटेजी वीडियो लाऊंगा और उसके पहले लाऊंगा टाइम टेबल वाला वीडियो, जिसमें टाइम टेबल मतलब क्या कि सुबह छह बजे उठ के सात बजे ये करना है, आठ बजे करना है, वैसे बताऊंगा, जो कि पिछले साल वाले बच्चों को भी बताया था। अभी भी वो वीडियोस होगा जो आपको हेल्प करेगा, तो वो वीडियोस भी चेकआउट कर सकते हो तब तक के लिए, ठीक है। समझ में आ गया तो इंतजार करना, बहुत जल्दी मैं लाऊंगा। आज के लिए इस वीडियो को एंड करता हूं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो अच्छा अच्छा कमेंट कर सकते हो, फीडबैक दे सकते हो। पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना अपने सभी दोस्तों के साथ, और पहली बार आए हो चैनल पे तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ठीक है दोस्तों। तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.